Hello guys, welcome to agriculture Adda247। Agriculture Adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर मैं हीना नथानी आप सभी स्टूडेंट्स का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। गाइस आज हम लोग एक बहुत ही अच्छा सा कंसेप्ट पढ़ेंगे animal husbandry का, राइट। तो आ, देखो, किसी भी सब्जेक्ट की अगर हम स्टार्टिंग करते हैं ना, तो उसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये होता है कि आप उसकी बेसिक चीज़ों को सबसे पहले पढ़ो। क्योंकि यार देखो, जनरली अगर नॉर्मल लाइफ में अगर हम देखें कि कोई घर बना रहे हैं और अगर उस घर की नींव कच्ची है, यानी कि आपने उसको बनाते टाइम पर उसमें जो फाउंडेशन उसका डाला है ना, वो कच्चा है, वो अच्छे मटेरियल से नहीं बना है, ठीक है, तो डेफिनेटली वो बिल्डिंग भी एक ना एक दिन कोलैप्स कर जाएगी, गिर जाएगी, ज़्यादा टाइम तक नहीं टिकेगी। ऐसा होता है ना। तो ऐसा ही हमारा स्टडीज़ में भी होता है। ऐसा हमारे स्टडीज़ में कैसे होता है? तो बेटा अगर आपको बेसिक बेसिक चीज़ें नहीं पता है, जो चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, तो डेफिनेटली आगे जाके आपको पढ़ाई करना मुश्किल हो जाएगा। और ये बेसिक चीज़ें क्या होती हैं? यही होती है terminology, जिसके बारे में आज हम लोग बात करेंगे, ठीक है। तो बेटा जब हम terminology के बारे में बात करते हैं तो terminology वो वर्ड्स होते हैं आपके जिनको बार बार यूज़ करा जाता है और जिनके मीनिंग आपको पता होनी चाहिए। तो animal husbandry में ऐसी बहुत सारी terminology है जो आपके एग्ज़ाम्स में भी पूछी जाती है, जैसे आपका नाबार्ड एग्ज़ाम हो गया, जैसे आपके ये बाकी के एग्ज़ाम्स हो गए, IBPS AFO हो गया, ठीक है। इसके अलावा बहुत सारे एग्ज़ाम्स हैं आपके जहाँ पर जैसे आपका IBPS AFO हो गया, नाबार्ड हो गया, इसके अलावा आपके और भी बहुत सारे एग्जाम्स हैं जहाँ पर ये terminology से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो बेटा इसके लिए आपको terminology पक्की करनी बहुत ज़रूरी है, राइट। तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। तो गाइस जिससे पहले मैं सेशन स्टार्ट करूं उससे पहले आप सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने agriculture adda247 के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेटा चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ताकि इसी वीडियो की तरह बाकी बहुत अच्छी अच्छी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिल सके जो आपके एग्जाम में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प कर सके। दूसरी बात, और बेटा आपको अड्डा 24/7 के मोबाइल एप्लीकेशन को भी ज़रूर डाउनलोड करना है। क्यों? क्योंकि इस मोबाइल एप्लीकेशन पे आपको वो चीज़ें मिलती है जिसकी आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। और सबसे ज़्यादा ज़रूरत किसकी है भाई? क्वांट्स रीजनिंग इंग्लिश हमारे लगभग हर एग्जाम में पूछा जाता है। क्वांट्स रीजनिंग इंग्लिश नाबार्ड में पूछा जाता है, IBPS SO में पूछा जाता है, बाकी भी हमारे यार जितने एग्जाम्स होते हैं लगभग उनमें ये पोर्शन पूछा जाता है, राइट। तो इसलिए यार हमें ये पोर्शन पढ़ना ये कवर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो बेटा यहाँ पर आपको डेली क्विजेज मिलती हैं। डेली क्विजेज में आप क्वांट्स रीजनिंग और इंग्लिश का जो पोर्शन है उसे अच्छे से कवर कर सकते हो, उसमें अपनी स्पीड एक्यूरेसी को चेक कर सकते हो, अपना ऑल इंडिया रैंक आप चेक कर सकते हो। इसके अलावा और आप क्या चेक कर सकते हो बेटा, तो इसके अलावा आप यहाँ पर आपको कभी-कभी फ्री पीडीएफ्स भी प्रोवाइड होते हैं। और जब भी कभी आप आ, को इनरोल करना है बैचेस में या किसी भी चीज़ में, तो यहाँ पर आपको आ, कुछ कॉइन्स भी मिल जाते हैं, राइट। तो चलिए अब आगे चलते हैं बेटा। तो आज हम लोग बात करते हैं आपके इम्पॉर्टेंट टॉपिक की, that is about animal husbandry terminology, animal husbandry की terminology, राइट। तो बच्चों सबसे पहले ये जान लेते हैं कि animal husbandry है क्या। बच्चों animal husbandry की अगर मैं बात करूँ तो केयर ऑफ द एनिमल क्या होता है इसका मतलब? केयर ऑफ द एनिमल्स, यानी कि जो हमारे जानवर हैं उनका हमें ख्याल रखना है, उनका हमें ध्यान रखना है और उनसे ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन लेना है। क्या करोगे आप? प्रोडक्शन लोगे, ठीक है। तो बच्चों अगर जनरल टर्म्स में मैं बोलूँ कि animal husbandry क्या है, तो बेटा livestock raising and selective breeding, यानी कि उनको हमें बहुत अच्छे से पालना है और सेलेक्टिव ब्रीडिंग करनी है। सेलेक्टिव ब्रीडिंग का क्या मतलब होता है? तो बेटा सेलेक्टिव ब्रीडिंग का मतलब होता है कि जो बहुत अच्छी अच्छी क्वालिटी की ब्रीड्स है, राइट, जो बहुत अच्छी अच्छी क्वालिटी की ब्रीड्स है उनका आप क्रॉस करवाओगे, ठीक है। देखो बेटा एक बहुत अच्छी क्वालिटी की ब्रीड है, जैसे फॉर एग्जांपल होलिस्टन फ्रिजन का नाम तो सबने सुना होगा, होलिस्टन फ्रिजन और थार पार्कर, थार पार्कर का नाम भी सुना होगा, नहीं सुना है तो मैं बता देती हूँ। थार पार्कर काउ की ब्रीड होती है जो राजस्थान के थार डेजर्ट में मिलती है, ठीक है। और ये ब्रीड बहुत ही अच्छी है, इसका मिल्क प्रोडक्शन भी बहुत अच्छा होता है, डिजीज़ रेजिस्टेंस भी बहुत अच्छा होता है। तो बेटा जब इन दोनों का हम क्रॉस करवाते हैं तो इन दोनों के क्रॉस करवाने से क्या होता है, जो हमें ब्रीड मिलती है वो बेस्ट क्वालिटी की ब्रीड होती है। वो ईजीली किसी ऐसे प्लेस पे भी रह सकती है जहाँ पर आपका टेम्परेचर अच्छा हो, ठीक है। दूसरा वो इजीली आपको बहुत सारा मिल्क प्रोडक्शन भी देती है और डिजीज़ रेजिस्टेंस भी उसकी बहुत ज़्यादा होती है। भाई जब कोई एनिमल बार बार बीमार नहीं पड़ेगा तभी तो प्रोडक्शन अच्छा देगा ना, ठीक है। तो इसे बोला जाता है बेटा सेलेक्टिव ब्रीडिंग। क्या बोला जाता है? Selective breeding. तो हम जो लाइव स्टॉक रेजिंग और सेलेक्टिव ब्रीडिंग यहाँ पर करते हैं ये हम animal husbandry में ही करते हैं, ठीक है। दूसरी बात, यहाँ पर आपको मैनेजमेंट करना होता है, management and care of the animals, management of and care of the animal क्यों भाई? सबसे पहले तो बेटा हम इनकी जेनेटिक क्वालिटीज़ देखते हैं। जेनेटिक क्वालिटीज़ यानी कि क्या अच्छी अच्छी चीज़ें हैं आपके एनिमल्स में, है ना। है तो हम ह्यूमन बींग्स, हमारा प्रॉफिट तो होना ही चाहिए, राइट। तो बेटा यहाँ पर जेनेटिक क्वालिटीज़, जैसे अभी मैंने आपको एग्जांपल दिया थार पार्कर और होलिस्टन फ्रिजन का, इनकी क्वालिटीज़ क्या हैं? एक मिल्क प्रोडक्शन बहुत अच्छा देती है, दूसरा मिल्क प्रोडक्शन तो अच्छा देती ही है, साथ साथ में उसका रेजिस्टेंस भी बहुत अच्छा होता है। तो दोनों से हमें बेनिफिट मिलता है ना, वो ज़्यादा बीमार होती है और ना ही वो आ, और साथ में वो बहुत अच्छा मिल्क प्रोडक्शन भी देती है। तो भाई दोनों चीज़ें हमारे लिए बेस्ट हैं, है ना। तो बेटा this is called genetic quality, इसको जेनेटिक क्वालिटी भी बोला जाता है क्योंकि वो अच्छी और सुपीरियर ब्रीड है, ठीक है। तो ये जो बेसिकली इनकी जेनेटिक क्वालिटी को देखने के बाद हम इन एनिमल्स की जब रेजिंग करते हैं तो इनसे हम ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट ले सकते हैं। लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट लेने से पहले हमें ये चीज़ भी ध्यान में रखनी है कि हमें इनकी केयर भी करनी है। केयर जैसे अगर बीमार हो गया तो उसकी डायरेक्टली आप उसको डॉक्टर के पास लेके जाओ, आप उसको अच्छा अच्छा फूड दो, ठीक है। साथ में ही आप उसको जो वाटरिंग आप दे रहे हो, अच्छा अच्छा फूड मतलब अच्छी क्वालिटी का फूड दो, ऐसा नहीं कहीं से भी चारा उठा दिया और डाल दिया, ऐसा नहीं। थोड़ा सा हमें इस चीज़ का भी ध्यान रखना है, कहीं कंटामिनेटेड प्लेस हो वहाँ से हम पानी तो नहीं ला रहे हैं ना।
तो तो डेफिनेटली वो बीमार हो जाएगा। तो इन सब चीज़ों का हमें थोड़ा सा ध्यान रखना होता है, थोड़ा बहुत सैनिटाइजेशन का भी, है ना, कि जहाँ पर वो रह रहे हैं वहाँ पर हम थोड़ा सा सैनिटाइजेशन रखें, साफ़ सफाई थोड़ा सा रखें अपने जानवर के लिए। तो ये सारी चीज़ें हमें बेटा ध्यान रखनी होती हैं। तो this is called management and care of the animal. जब आप उसकी केयर करते हो, जब आप उसकी फूडिंग का ध्यान रखते हो, जब आप उसके वाटर, उसकी हाउसिंग का ध्यान रखते हो कि भाई कितना स्पेस इसको चाहिए रहने के लिए, है ना, बहुत कम स्पेस तो मैं नहीं दे रहा हूँ, नहीं, उसको एक प्रॉपर स्पेस देना है, उसकी फूडिंग का ध्यान रखना है, उसको टाइमली फूड दिया जाए, उसकी वाटरिंग का आपको ध्यान रखना है, राइट। तो इन सब चीज़ों का जब हम ध्यान रखते हैं बेटा, तो this is called management and care of the animal, और तभी वो आपको प्रोडक्शन भी अच्छा देते हैं बच्चों, ठीक है। दूसरी बात बच्चों, अगर आप रूरल एरियाज़ की बात करोगे तो रूरल एरियाज़ में मैक्सिमम जो इकोनॉमी होती है वो आपके animal husbandry पे ही बेस्ड है। यानी कि अब देखो बेटा, जैसे अगर आप सेंसस देखोगे तो सेंसस में मैक्सिमम जो, अ, आपके एनिमल्स हैं वो ज़्यादातर कहाँ पर मिलते हैं, रूरल पॉपुलेशन में। यानी कि अगर मैं बोलूँ आपसे कि इंडिया का सेंसस जो है, अभी रिसेंट सेंसस जो 2019 में हुआ है, उसके अकॉर्डिंग 95 पॉपुलेशन जो रूरल एरियाज़ की है, ठीक है, 95 पॉपुलेशन रूरल एरियाज़ की है एनिमल्स में, और उसके अलावा 4 टू 5% जो पॉपुलेशन है वो अर्बन एरियाज़ की है कैटल्स में, आप आई मीन आपके लाइव स्टॉक में, एनिमल्स में। तो आप देख सकते हो कंपैरिजन कि सबसे ज़्यादा एनिमल्स आपके रूरल एरियाज़ में होते हैं और सबसे कम आपके अर्बन एरियाज़ में। तो बेटा रूरल एरिया की पूरी इकोनॉमी जो है लगभग वो इन्हीं पर बेस्ड होती है, ठीक है, रूरल एरियाज़ की इकोनॉमी इन्हीं पर बेस्ड होती है। तो इसलिए हम ये बोल सकते हैं कि जो रूरल एरियाज़ के जो पीपल हैं वो अपना सब कुछ अपने एनिमल से ही लगभग गेन करते हैं, ठीक है बेटा। चलिए ये तो हमने बेसिक बात कर ली animal husbandry की। अब हम लोग थोड़ा सा terminology पे चलते हैं। तो सबसे पहले हम लोग कैटल्स की terminology पढ़ेंगे। तो सबसे पहले बेटा हम लोग बात करते हैं काउस की। काउ क्या होती है? काउ होती है बेटा वो एडल्ट फीमेल जिसने एक बार एटलीस्ट काल्विंग कर चुकी है, मतलब जिसका एटलीस्ट एक बेबी हो चुका है, उसको हम क्या बोलते हैं बेटा, काउ बोलते हैं, ठीक है। दूसरा आता है बेटा बुल। बुल क्या होता है? तो बुल होता है आपका अनकैस्ट्रेटेड एडल्ट मेल, मतलब जिसको आप ब्रीडिंग के लिए आगे यूज़ करोगे, राइट। तो वो अच्छी और सुपीरियर क्वालिटी का मेल या फिर वो मेल जिसका कैस्ट्रेशन नहीं हुआ है, जिसके मेल पार्ट को रिमूव नहीं किए करा गया है, जिसका कैस्ट्रेशन नहीं हुआ है, उसको ब्रीडिंग पर्पस के लिए यूज़ करा जाएगा, उसको बोला जाता है बुल। दूसरा टर्म आता है बेटा बोवाइन। बोवाइन एक्चुअली आपके कैटल से रिलेटेड, जो भी आपका कैटल से रिलेटेड है उनके लिए हम स्पेसिफिक टर्म यूज़ करते हैं बोवाइन, राइट। चलिए अब नेक्स्ट में चलते हैं बेटा। नेक्स्ट है आपका स्ट्रे बुल और पेडिग्री बुल। अब देखो बेटा स्ट्रे बुल और पेडिग्री बुल का क्या मतलब होता है? तो स्ट्रे बुल होता है बेसिकली जिसका आपकी, जिसकी प्रीवियस हिस्ट्री आपको नहीं पता, मतलब जिसके एंसेस्टर का आपको नहीं पता, उसके फादर कौन है, उसकी मदर कौन है, उसके ग्रैंडफादर कौन है, उसकी ग्रैंड मदर कौन है, ऐसा कुछ भी उसकी एंसेस्ट्रल हिस्ट्री जो है उसके बारे में आपको कुछ भी नहीं पता, उसको आप क्या बोलते हो बेटा, स्ट्रे बुल बोलते हो, ठीक है।
दूसरा आता है बेटा पेडिग्री बुल। अब पेडिग्री बुल मतलब पेडिग्री एनालिसिस आप लोगों ने पढ़ा भी होगा, इलेवन ट्वेल्थ में भी बायो में हम लोग पढ़ते हैं और वैसे भी हम लोग पढ़ते ही आगे, है ना। तो पेडिग्री मतलब उसमें आप सब कुछ एनालाइज करते हो, उसकी एंसेस्ट्रल हिस्ट्री को आप देखते हो। तो पेडिग्री बुल मतलब जिसकी एंसेस्ट्रल हिस्ट्री आपको पता है, जिसका एंसेस्ट्रल रिकॉर्ड है, उसको हम क्या बोलते हैं बेटा, पेडिग्री बुल। और इनको आगे ब्रीडिंग पर्पस के लिए यूज़ करा जाता है क्योंकि आपको इनकी हिस्ट्री, ज्योग्राफी सब कुछ पता है, तो इनकी क्वालिटी कैसी है, इनकी जेनेटिक क्वालिटी कैसी है, सब कुछ आपको पता होता है। तो उस बेसिस पे आप इनको आगे ब्रीडिंग के लिए यूज़ भी करते हो, राइट। चलिए अब आगे चलते हैं बेटा। नेक्स्ट आता है हमारा बुलक। अब बुलक क्या होते हैं, तो बुलक हमारे एडल्ट मेल होते हैं जिनके सेकेंडरी कैरेक्टर्स के डेवलपमेंट के बाद, सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स के डेवलपमेंट के बाद उनका कैस्ट्रेशन करा जाता है। So basically these are the adult male bovine castrated after the development of secondary sexual character. Secondary sexual character के डेवलपमेंट के बाद इनका कैस्ट्रेशन करा जाता है, उनको बोलते हैं हम बुलक्स, राइट। चलिए आगे चलते हैं बेटा। नेक्स्ट हमारे आ जाएंगे मीट और हर्ड। अब देखो बेटा हर्ड क्या होता है, जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हो, herd means group of the animals. तो ऐसे ही कैटल्स के ग्रुप को हर्ड बोला जाता है, जहाँ पे बहुत सारे कैटल्स होते हैं। और बेटा ये terminology आपके एग्जाम में पूछी जाती है, कैटल्स के ग्रुप को क्या बोला जाता है, या फिर herd is a group of which one. तो हर्ड किसके ग्रुप को बोलते हैं, कैटल्स के ग्रुप को बोलते हैं, राइट। चलिए अब आगे बात करते हैं बेटा। तो व्हील, व्हील क्या होता है, V E A L veal, veal means meat of the young calf of cattle. तो बेसिकली कैटल का जो यंग काल्फ है उसके मीट को क्या बोला जाता है बेटा, व्हील बोला जाता है, ठीक है। चलिए अगला चलते हैं बेटा आगे। नेक्स्ट है आपका बीफ, कैराबीफ एंड सर्विंग। अब देखो बेटा सर्विंग बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है। सर्विंग बेसिकली मेटिंग को बोला जाता है। जब भी आपके दो एनिमल आपस में मेटिंग करते हैं, राइट, जब भी आपके एनिमल आपस में मिलते हैं, मेटिंग करते हैं, तो उसको क्या बोला जाता है बेटा, उसको बोला जाता है सर्विंग। अब ये जो सर्विंग टर्म है ना, हर एनिमल के लिए अलग अलग होता है। जैसे काउ के लिए अलग है, गोट्स के लिए अलग होगा, मतलब काइंड ऑफ सर्विंग तो काउस के लिए हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। काइंड ऑफ अगर मैं बोलूँ मेटिंग, क्योंकि मेटिंग का ही प्रोसेस होता है। तो जैसे पिग्स हैं, पिग्स में मेटिंग के लिए अलग टर्म यूज़ करा जाता है, ऐसे ही गोट्स में या आपके शिप्स में भी टर्म यूज़ करा जाता है स्पेसिफिक मेटिंग के लिए, है ना। तो ऐसे ही काउज में भी स्पेसिफिक टर्म यूज़ करा जाता है मेटिंग के लिए, राइट। चलिए आगे चलते हैं बेटा। तो बीफ आप लोगों ने सुना भी होगा। तो बीफ क्या होता है, meat of the cattle, cattles के मीट को बीफ बोला जाता है। अब देखो बेटा काउस हो, इनके कैटल काउस के मीट को क्या बोला जाता है, बीफ। अब जैसे हम बफेलोस की बात करेंगे तो बफेलो में बुफिन भी बोला जाता है, ठीक है।
चलो अब नेक्स्ट कैरा कैरा बीफ पे चलते हैं बेटा। तो कैरा बीफ जनरली बफेलोस के मीट को भी बोला जाता है, बुफिन भी बोलते हैं और कैरा बीफ हम बफेलोस के मीट को भी बोलते हैं। तो बेटा जनरली काउस के मीट को आप क्या बोलोगे, बीफ बोलोगे, और कैरा बीफ बेसिकली क्या होता है, बफेलोस का मीट होता है और उसको आप बुफिन भी बोल सकते हो। ठीक है बच्चों, चलिए तो यहाँ पर आप मीट के पिक्चर्स भी देख सकते हो और बीच में आपको स्माइली भी दिख रहा है क्योंकि मीट से हमें बहुत सारा न्यूट्रिशन मिलता है, तो ये भी बहुत खुश है कि इसे भी न्यूट्रिशन मिलेगा मीट से, है ना। चलो अब आगे चलते हैं बेटा। नेक्स्ट आता है हमारा टर्म that is calving, जो कि आप यहाँ पर पिक्चर में भी देख रहे हो, राइट। तो यहाँ पर काल्विंग के साथ साथ ये मीट प्रोडक्शन भी शो कर रहा है, जो कि आप नीचे पिक्चर में देख रहे हो कि पूरी फैमिली इसे खा रही है और बहुत हैप्पी है, राइट। तो बेसिकली मीट प्रोडक्शन भी यहाँ पर ये शो कर रहा है। तो देखो बेटा, काल्विंग की अगर हम बात करें तो काल्विंग एक वो एक्ट ऑफ पार्चुरेशन। पार्चुरेशन क्या होता है, तो पार्चुरेशन जब भी कोई एनिमल बेबी बर्थ देता है तो उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं बेटा, पार्चुरेशन बोलते हैं। तो यहाँ पर भी सिमिलरली यही चीज़ करा है कि कैटल्स में जो पार्चुरेशन है, यानी कि कैटल्स में जो बेबी का बर्थ होता है उसे क्या बोला जाता है बेटा, उसे बोला जाता है आपका काल्विंग। क्या बोला जाता है, काल्विंग बोला जाता है। क्लियर। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट टर्म में स्टीयर। नेक्स्ट टर्म आता है बेटा हमारा स्टीयर। अब स्टीयर क्या होता है, तो स्टीयर होता है बेटा आपका यंग कैस्ट्रेटेड मेल, जैसा कि आप पिक्चर में भी देख सकते हो, right. Young castrated male cattle which are just castrated before the sexual maturity. जब उसमें सेक्सुअल मैच्योरिटी आती है, जब उससे पहले ही उसका कैस्ट्रेशन कर दिया जाता है, उसके मेल पार्ट का रिमूवल कर दिया जाता है, तो बेसिकली इसको क्या बोला जाता है बेटा, स्टीयर बोला जाता है। अगर आपसे पूछा जाए व्हाट इज स्टीयर, तो आप बता सकते हो कि सेक्सुअल मैच्योरिटी से पहले ही अगर किसी भी कैटल का, मेल कैटल का अगर कैस्ट्रेशन कर दिया जाता है तो उसको क्या बोला जाता है, स्टीयर, राइट। तो कि सेक्सुअल कैरेक्टर्स यानी कि सेक्सुअल मैच्योरिटी के डेवलप होने से पहले ही अगर किसी भी मेल का कैस्ट्रेशन हो रहा है तो दैट इज कॉल्ड स्टीयर, ठीक है। और ये यंग कैस्ट्रेटेड मेल्स होते हैं, राइट। चलिए अब आगे चलते हैं बेटा। नेक्स्ट टर्म हमारा आ जाएगा काल्फ। अब काल्फ्स क्या होते हैं, तो काल्फ्स बे, बेटा जनरली हमारे क्या होते हैं कि ये आपके यंग बेसिकली यंग एनिमल्स के लिए हम काल्फ यूज़ करते हैं, ठीक है। ये यंग काल्फ जो है आप मेल और फीमेल दोनों के लिए यूज़ कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ मेल के लिए यूज़ होगा या सिर्फ फीमेल के लिए यूज़ होगा, नहीं। यंग ये काल्फ जो टर्म होता है ये आप मेल के लिए भी यूज़ करते हो और फीमेल के लिए भी यूज़ करते हो, ठीक है। तो ऑलमोस्ट बेसिकली जो वन ईयर की एज से कम होगा, चाहे वो मेल है चाहे फीमेल है, तो उस कैटल को क्या बोला जाएगा, काल्फ बोला जाएगा, ठीक है। चलिए अब चलते हैं बेटा हम हिफर में। तो हिफर क्या होता है, हिफर हम जनरली फीमेल कैटल के लिए यूज़ करते हैं, जो भी फीमेल कैटल होगी उनके लिए हम हिफर टर्म यूज़ करते हैं, ठीक है। तो बेसिकली जिसका अभी काल्विंग नहीं हुआ है, ठीक है, जिसने अभी बेबी बर्थ नहीं दिया है, जैसे एक बार बेबी बर्थ दे देगी तो उसको हम काउ बोलते हैं, ठीक है। लेकिन अगर अभी तक उसने यंग फीमेल या फीमेल कैटल जिसने अभी तक बेबी बर्थ नहीं दिया है उसे आप क्या बोलते हो, हीफर बोलते हो, ठीक है। और इसका भी स्पेसिफिक एज होता है, ठीक है, जिसे 18 से 24 महीने, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट आता है बेटा स्टड। अब स्टड टर्म आप लोगों ने सुना भी होगा, जिसे जनरली भी आप लोग बोलते हैं ना स्टड, ये तो स्टड है, है ना। तो स्टड क्या होता है बेटा? स्टड होता है बेसिकली आपका एडल्ट मेल। एडल्ट मेल को स्टड बोला जाता है, जिसको जनरली ब्रीडिंग पर्पस के लिए यूज करा जाता है, that is called stud. Clear? चलिए बेटा आगे चलते हैं। ये टर्म हमने पढ़ लिया। अब आप लोग मुझे बताइए बेटा कि इससे पहले हमने कैटल्स में पार्चुरेशन के लिए क्या कहा था। ये टर्म आप मुझे कमेंट में बताओगे कि इससे पहले हमने कैटल्स में पार्चुरेशन के लिए कौन सा टर्म यूज़ किया था, राइट। चलिए अब हम बात करते हैं बेटा शिप्स की। तो शिप्स में भी आपके कुछ टर्म्स होते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ओवाइन की। तो बेसिकली शिप से रिलेटेड जो भी चीज़ें होती हैं उन्हें ओवाइन बोला जाता है। जो भी टर्म्स होते हैं उनके लिए ओवाइन हम यूज़ करते हैं, राइट। अब शिप में बेटा दो टर्म होते हैं जनरली, इव और रैम। इव हम किसके लिए यूज़ करते हैं? तो इव बेसिकली आपकी फीमेल शीप होती है, ठीक है, जिसको आप she sheep भी बोलते हो। और रैम बेसिकली आपके अनकेस्ट्रेटेड मेल शीप होते हैं। क्या होते हैं बेटा? अनकेस्ट्रेटेड मेल शीप होते हैं, राइट। अच्छा, एक चीज़ तो मैंने आप लोगों को बताई ही नहीं यहाँ पर, कैस्ट्रेशन क्यों करा जाता है, कैस्ट्रेशन करने का रीज़न क्या है। अच्छा, कैस्ट्रेशन का कोई स्पेसिफिक रीज़न होता है? बिल्कुल होता है। देखो बेटा, कई बार क्या होता है कि कुछ बुल हमारे या कुछ भी मेल हमारे इंफीरियर क्वालिटी के होते हैं, ठीक है, आलसी होते हैं, उनसे कोई प्रोडक्शन भी अच्छा नहीं आ रहा, और वो क्या करते हैं, अच्छी क्वालिटी की ब्रीड के साथ बार बार क्रॉसिंग करते हैं। अब देखो, एक इंफीरियर क्वालिटी का, उसकी क्वालिटी बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, लेकिन वो सुपीरियर क्वालिटी की ब्रीड के साथ बार बार क्रॉसिंग करा, तो इसकी वजह से क्या प्रॉब्लम होगी? इसकी वजह से उनकी जो पहली जनरेशन आएगी उसकी क्वालिटी बिल्कुल भी अच्छी नहीं होगी, राइट। तो इसके लिए हम क्या करते हैं बेटा, कैस्ट्रेशन करते हैं। क्लियर? चलिए, तो ये इसीलिए हम कैस्ट्रेशन करते हैं, राइट। चलिए अब चलते हैं बेटा लैम्ब। लैम्ब क्या होता है? तो लैम्ब बोलते हैं हम यंग शीप को, जो अभी छोटा है यंग शीप है, उसके लिए हम लैम्ब वर्ड यूज़ करते हैं। अच्छा, इव लैम्ब क्या होता है? तो इव लैम्ब बेसिकली हम किसके लिए, इव मतलब फीमेल, तो डेफिनेटली ये क्या होगा, फीमेल लैम्ब होगी। फीमेल शीप होती है बेसिकली जिसकी एज 12 मंथ यानी कि 1 ईयर से कम होती है, उसको हम क्या बोलते हैं, इव लैम्ब बोलते हैं। अब नेक्स्ट आता है रैम लैम्ब। रैम मतलब मेल, तो ये आपके वो मेल होते हैं जिनकी एज अगेन 12 ईयर से, सॉरी 12 मंथ से कम होती है, राइट। तो उनके लिए हम क्या टर्म यूज़ करते हैं, रैम लैम्ब बोलते हैं। चलिए अब आगे चलते हैं बेटा, आगे बात करते हैं इनके पार्चुरेशन की। तो बेटा यहाँ पर शिप में पार्चुरेशन को क्या बोला जाता है, लैम्बिंग। जैसे हमने कैटल्स में क्या पढ़ा था वो आप लोग मुझे बताओगे। यहाँ पर शिप में क्या बोलते हैं बेटा, लैम्बिंग बोलते हैं, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट टर्म आता है हमारा वीडर। वीडर क्या होता है बेटा? तो देखो, जो कैस्ट्रेटेड मेल होता है शीप में, कैस्ट्रेटेड मेल को जिसका कैस्ट्रेशन करा जा चुका है उसको वीडर बोला जाता है। आपके एग्जाम में भी बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, वीडर और वीडर।
तो वीदर, वीडर हम किसके लिए यूज करते हैं? शीप के लिए यूज करते हैं। वीदर आगे बताऊंगी आपको, नहीं तो आप कमेंट सेक्शन में भी डाल सकते हो कि वीदर किसके लिए बोलते हैं। ये वीडर हो गया, ठीक है। चलो कोसेट, तो कोसेट क्या होता है बेटा? जब विदाउट मदर लैम्ब रेज करता है बिना मदर के, तो उसको बोला जाता है बेटा कोसेट। क्लियर? चलिए नेक्स्ट चलते हैं बेटा। तो फ्लॉक, फ्लॉक्स क्या होते हैं बेसिकली? तो शीप के ग्रुप को, जैसा कि आप यहाँ पिक्चर में देख रहे हो, जब बहुत सारी शीप साथ में होती हैं तो उनके ग्रुप को क्या बोला जाता है? फ्लॉक बोला जाता है। कैटल्स के ग्रुप को क्या बोला था? बताया था मैंने आपको, I think कि आपको याद होगा, ठीक है। तो टपिंग क्या होता है बेटा? नाबार्ड में पूछा गया क्वेश्चन है। तो शिप्स में जो मेटिंग होती है, शिप जब मेटिंग करती है तो उसको बोला जाता है जनरली टपिंग। क्या बोला जाता है बेटा? टपिंग बोला जाता है, ठीक है। मटन क्या होता है? तो मटन बेसिकली शीप के मीट को मटन बोलते हैं। काउस के मीट को हमने देखा कि काउस के मीट को क्या बोलते हैं, इसके अलावा बफेलोस के मीट को क्या बोलते हैं वो भी हमने देखा, ठीक है। तो यहाँ पर शीप के मीट को क्या बोलते हैं? मटन बोलते हैं, राइट। चलिए अब आगे चलते हैं बेटा। नेक्स्ट आती है हमारी गोट्स। अब गोट्स आप यहाँ पीछे पिक्चर में देख रहे हो गोट्स। तो बेसिकली कैपराइन क्या होता है? Anything related to the goats. बेटा ये डायरेक्टली पूछा जाता है, कैपराइन, बोवाइन, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है किस किस में इनको यूज करते हैं, जैसे शिप में ओवाइन और यहाँ पर कैपराइन गोट्स में, ठीक है। अब देखो बेटा यहाँ पर आपके टर्म्स होते हैं buck and doe. Buck and doe, तो बेसिकली डो जो होती है बेटा वो मेच्योर फीमेल गोट होती है। फीमेल के लिए हम क्या बोलते हैं? डो बोलते हैं, और मेल के लिए हम बक बोलते हैं। तो बेसिकली जो अन जो बेसिकली अनकेस्ट्रेटेड सेक्सुअली मैच्योर मेल जो होगा, जिसको आप ब्रीडिंग के लिए भी यूज करते हो, that is called buck. उसको गोट में क्या बोला जाता है? बक बोला जाता है। लेकिन फीमेल को क्या बोला जाता है बेटा? डो बोला जाता है, ठीक है। और इनके बेबी को, इनके यंग गोट को क्या बोला जाता है? किड बोला जाता है। क्लियर? चलिए अब आगे चलते हैं बेटा नेक्स्ट पर। नेक्स्ट आता है आपका किडिंग। किडिंग क्या होता है? तो किडिंग बेसिकली हमारा वो प्रोसेस होता है जिसमें कोई भी गोट क्या करती है, अपना पार्चुरेशन करती है, यानी कि उसका बेबी बर्थ होता है। तो गोट्स का जो बेबी बर्थ होता है बेटा उसको क्या बोला जाता है? किडिंग बोला जाता है। जैसे शिप में हमने क्या बोला बताओ? शिप में हमने लैम्बिंग बोला, ठीक है। ऐसे काउज में हमने क्या बोला? काल्विंग बोला। तो यहाँ पर गोट्स में हम क्या बोलते हैं बेटा? किडिंग बोलते हैं। ध्यान रखनी है आपको ये सारी चीज़ें बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है। तो animal husbandry का आप कोई भी क्वेश्चन पेपर उठा के देख लो, आपको यहाँ से क्वेश्चन ज़रूर मिलेगा। तो इसलिए पूरी बात ध्यान से सुनिएगा, पूरा सेशन बहुत ध्यान से देखिएगा, राइट। चलो अगला देखते हैं बेटा। तो वीदर, अब मैंने आपको कहा था ना वीडर और विदर, तो विदर इसमें यूज करते हैं, कैस्ट्रेटेड मेल को बोला जाता है विदर, ठीक है। तो वीडर हमने किसके लिए बोला था? शीप के लिए बोला था। एग्जाम में पूछा जाता है कि शीप के कैस्ट्रेटेड मेल को क्या बोला जाता है, तो क्या बोलेंगे आप? वीडर।
और गोट के कैस्ट्रेटेड मेल को क्या बोला जाता है? तो विदर बोला जाता है। क्लियर? दोनों चीजें बिल्कुल क्लियर रखनी है दिमाग में। चलो अब अगला देखते हैं बेटा। नेक्स्ट आ जाएगा हमारा शिवॉन। शिवॉन क्या होता है? तो शीप के मीट को क्या बोला था? शीप के मीट को हमने बोला था मटन, और गोट के मीट को क्या बोलते हैं? शिवॉन बोलते हैं। ठीक है, तो ध्यान रखना है आपको, शिवॉन किसको बोला जाता है? गोट के मीट को बोला जाता है। कैटल्स और बफेलोस के मीट को क्या बोलते हैं? याद होगा आपको, राइट। शीप के मीट को क्या बोलते हैं ये भी आपको याद होगा, और गोट के मीट को हम बोलते हैं शिवॉन। नेक्स्ट आता है बेटा कि गोट्स में मेटिंग को क्या बोला जाता है? तो सर्विंग बोला जाता है, राइट। तो जैसे शिप्स में हम टपिंग बोलते हैं, काउज में भी हम सर्विंग बोलते हैं, कैटल्स में हम सर्विंग बोलते हैं, तो ऐसे ही बेटा गोट्स में भी जनरली जो टर्म हम यूज़ करते हैं दैट इज एक्चुअली सर्विंग। क्या टर्म यूज़ करते हैं बेटा हम? सर्विंग भी यूज़ करते हैं। तो बेसिकली एक्ट ऑफ पार्चुरेशन जो, अ, बेसिकली आपकी गोट्स होती हैं उनमें या कैप्राइंस होती हैं, तो बेसिकली इनमें जो मेटिंग होती है, राइट, जो, अ, आपस में मेटिंग होती है मेल और फीमेल की, तो इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है सर्विंग, राइट। बेटा एक एक टर्म आपको बिल्कुल ध्यान से सुनना है, सारी चीज़ों पे आपको बहुत अच्छे से ध्यान देना है, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा पिग्स। पिग्स में क्या आता है बेटा? Porcine. Porcine means anything which is related to the pigs, कुछ भी ऐसा जो जनरली आपके पिग्स से रिलेटेड हो, राइट। चलिए अब आगे चलते हैं। नेक्स्ट आता है बेटा हमारा सो। सो क्या होता है बेसिकली? तो सो बेटा हम एक मेच्योर फीमेल स्वाइन के लिए यूज करते हैं। Mature female sign swine which has already the piglets, जिसके ऑलरेडी छोटे छोटे पिगलेट्स हैं, जिसके ऑलरेडी छोटे छोटे बेबीज हो चुके हैं, तो उसके लिए आप क्या टर्म यूज़ करते हो बेटा? उसके लिए आप टर्म यूज़ करते हो सो। अच्छा बेटा देखो, आपके लिए, अ, कई बार वो पिग्स नहीं देता, कई बार वो आपके लिए स्वाइन दे देता है, तो स्वाइन में आपको घबराना नहीं है, स्वाइन टर्म जो है वो इन्हीं के लिए यूज़ करते हैं, पिग्स के लिए, ठीक है। तो कभी भी वो आपसे ये पूछ सकता है, उसने आपके पास डायरेक्टली पिग्स नहीं दिया, उसने आपके पास दे दिया डायरेक्टली स्वाइन, तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि swine is what, swine is actually pig, ठीक है। जिससे इनसे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन आपसे पूछ लेता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात यहाँ पर करते हैं बेटा बोर। अब बोर क्या होता है? फीमेल के लिए तो हम सो बोलते हैं, ये हमें समझ में आ गया, लेकिन यहाँ पर हम मेल के लिए क्या टर्म यूज़ करते हैं? तो बेटा यहाँ पर मेल के लिए हम जो टर्म यूज़ करते हैं that is actually uncastrated adult male swine, यानी कि जो आपका अनकेस्ट्रेटेड मेल होगा उसको हम क्या बोलेंगे? बोर बोलेंगे। क्लियर? चलिए अब आगे चलते हैं बेटा बेरो। बेरो क्या होता है बेसिकली? तो बेरो होता है बेटा आपका कैस्ट्रेटेड मेल स्वाइन। अब देखो कैस्ट्रेटेड मेल को यहाँ पर क्या बोला जाएगा? तो देखो अनकेस्ट्रेटेड मेल को क्या बोलते हैं और कैस्ट्रेटेड मेल को क्या बोलते हैं, दोनों बातें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो देखो बेटा बेरो क्या होता है बेसिकली? तो कैस्ट्रेटेड मेल स्वाइन क्या होता है? कैस्ट्रेटेड मेल स्वाइन, इसको क्या बोला जाता है? बेरो बोला जाता है। क्लियर? चलिए आगे चलते हैं बेटा। तो फेरोइंग, फेरोइंग क्या होता है?
Act of parturition, act of parturition को क्या बोला जाता है? फेरोइंग। तो देखो बेटा, सब में मैंने आपको बताया कि काउस में या कैटल्स में हम क्या बोलते हैं? काल्विंग बोलते हैं, ठीक है। गोट्स में आप क्या बोलोगे? किडिंग बोलोगे। शिप्स में आप क्या बोलते हो? टपिंग बोलते हो। और ऐसे ही स्वाइंस में आप क्या बोलते हो बेटा? तो फरोइंग बोलते हो। बिल्कुल ये चीज़ें ध्यान रखनी है, डायरेक्ट एग्जामिनेशन में एक नंबर का क्वेश्चन आता है, कोई भी एग्रीकल्चर का एग्जाम उठा करके देख लो, कुछ ज़रूर क्वेश्चन मिलता है, ठीक है बेटा। तो बिल्कुल ध्यान रखिएगा इन चीज़ों का। चलिए अब नेक्स्ट चलते हैं बेटा हम, तो नेक्स्ट आता है हमारे पास पिगलेट एंड पोर्क। अब जैसे आगे हम लोगों ने पढ़ा कि भाई किसके बेबी को क्या बोलते हैं, जैसे गोट के बेबी को हम क्या बोलते हैं, गोट के बेबी को हम किड बोलते किड बोलते हैं, ठीक है। ऐसे ही शिप में हम क्या बोलते हैं, लैम्ब बोलते हैं, ठीक है। ऐसे ही हम काउज और बफेलोस में भी बोलते हैं, राइट, काल्फ बोला जाता है यंग जो आपका मेल या फीमेल हो, वन ईयर से छोटा हो, ठीक है। ऐसे ही बेटा पिग्स में जो हम टर्म यूज़ करते हैं basically that is actually young swine के लिए पिगलेट, ठीक है। तो जो इनके छोटे छोटे बेबीज होते हैं उनके लिए जो स्पेसिफिक टर्म हम यूज़ करते हैं बेटा that is piglet, ये टर्म होता है आपका पिगलेट, राइट। चलिए नेक्स्ट आता है बेटा हमारा तो पोर्क, नेक्स्ट आता है हमारा पोर्क। अब देखो बेटा कोई भी आपके मेल या फीमेल है, ठीक है, तो आ, मेल या फीमेल के लिए स्पेसिफिक टर्म होता है, ठीक है, पार्चुरेशन के लिए स्पेसिफिक टर्म होता है, आ, जो आपके बेबीज़ हैं, किड्स हैं, इनके लिए स्पेसिफिक टर्म हम यूज़ करते हैं। और ऐसे ही मीट्स के लिए भी हम क्या करते हैं, स्पेसिफिक टर्म यूज़ करते हैं बेटा, ठीक है। तो यहाँ पर पिग्स के मीट के लिए आप क्या टर्म यूज़ करोगे, पोर्क टर्म यूज़ करोगे, ठीक है बेटा। अब देखो यहाँ पर मैंने आपको बहुत सारी चीज़ें बताई हैं, राइट। यहाँ पर मैंने आपको बताया है कि मेल को क्या बोलते हैं, फीमेल को क्या बोलते हैं, यहाँ पर मैंने आपको बताया कि किड्स को क्या बोलते हैं, इनमें पार्चुरेशन को क्या बोला जाता है, कैस्ट्रेटेड मेल को क्या बोला जाता है। तो बेटा ये सारे क्वेश्चन आपके पास एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, स्पेशली आपके कैटल से, आपके गोट से, आपके शीप से और आपके पिग से। तो इन चार स्पीशीज से तो ज़रूर आपके किसी भी एग्रीकल्चर एग्जाम उठा लो बेटा, यहाँ से क्वेश्चन आपके पास ज़रूर रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप हर किसी के मीट को क्या बोलते हो वो भी मैं आपको रिवाइज करा देती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली जैसे कैटल्स है तो कैटल्स में स्टार्टिंग में हमने पढ़ा व्हील किसको बोलते हैं, राइट, और इसके अलावा बीफ किसको बोलते हैं, तो कैटल्स के मीट को, ठीक है। ऐसे ही जो आपका गोट का मीट होता है उसको क्या बोलते हैं, शिवॉन बोलते हैं। शीप के मीट को आपने क्या पढ़ा था, मटन बोलते हैं, ठीक है। और इसके अलावा जो आपके स्वाइन का मीट जो है, पिग्स का मीट जो है उसको आप क्या बोलोगे, तो इसको हम क्या बोलते हैं, पोर्क बोलते हैं। तो बिल्कुल ध्यान रखनी है। अब बेटा आप लोगों को मुझे क्या बताना है, आपको काउ, गोट, पिग और काउ, गोट, पिग इनके आपको मुझे बताने हैं गेस्टेशन पीरियड और साथ में बफेलो का। काउ का गेस्टेशन पीरियड क्या है, बफेलोज का गेस्टेशन पीरियड क्या है, पिग्स का गेस्टेशन पीरियड क्या है, और साथ ही साथ आपके जो आ, ये शीप्स है इनका गेस्टेशन पीरियड क्या है। तो सभी का, इन चारों स्पीशीज़ का गेस्टेशन पीरियड आप सभी को मुझे बताना है, ठीक है। तो बेटा ये कुछ बहुत प्यारी प्यारी चीज़ें पढ़ी हैं आज हम लोगों ने आ, आपके एनिमल्स के बारे में, ठीक है। तो एट the end.
ऐसी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए आपको agriculture adda247 के साथ जुड़े रहना है और साथ ही साथ आपको क्या करना है बेटा, साथ ही साथ आपको चैनल को भी सब्सक्राइब करना है और agriculture adda247 के चैनल को, ताकि इस तरह की बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस आपको मिल सके। और दूसरी बात बेटा, आप मुझसे और कौन-कौन से टॉपिक्स पे वीडियो चाहते हो तो ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा कि कोई टॉपिक ऐसा है जो आप चाहते हो कि मैं आपको बताऊँ, तो वो आप कमेंट सेक्शन में मेरे पास डाल सकते हो, ठीक है। तो बेटा यहाँ पर हम लोग आज का अपना वीडियो कंप्लीट करते हैं। अड्डा 24/7 के मोबाइल एप्लीकेशन को आप लोग ज़रूर से डाउनलोड कर लीजिए, राइट। और बच्चों अगर आप लोगों को हमारी क्लासेस अच्छी लगती है, मेरा सेशन अच्छा लगता है, तो आप मेरे बैच में भी इनरोल कर सकते हो। उसके लिए आप मेरी क्लास में आ सकते हो जो एग्जैक्ट 11 बजे होती है डेली, ठीक है। तो चलिए बच्चों आज का सेशन यहीं पर कंप्लीट करते हैं। अगले वीडियो में मैं आपसे मिलूंगी again with the beautiful topic. Bye bye, thank you.